Welcome back friends, फिर से एक बार स्वागत है आप लोगों का मेरे इस यूट्यूब चैनल पर। मेरे इस यूट्यूब चैनल का नाम है Nilesh sir classes 123। जो लोग वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि कोई भी नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। आज का जो टॉपिक है वह है भारतीय संविधान से, यानी कि Indian constitution, the Indian constitution of India. Bharat के संविधान में कुछ ऐसे क्वेश्चन हैं जो जनरली सारे एग्जाम में एक दो रिपीट होते ही रहते हैं। तो आज इन छोटे-छोटे प्रश्नों पर हम लोग नज़र डालेंगे जो बहुत ही महत्वपूर्ण हैं और एग्जाम में ये आते हैं। तो आज का जो पहला क्वेश्चन है वह है कि भारतीय संविधान सभा के अध्यक्ष कौन है। अगर क्वेश्चन आता है एग्जाम में कि भारतीय संविधान सभा के अध्यक्ष कौन है, तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। ये हम लोग कंफ्यूज हो जाते हैं या बच्चों से ऐसा सुनने को मिलता है वो डॉक्टर अंबेडकर, संविधान मतलब अंबेडकर को ही आ, मान लेते हैं। नहीं, अंबेडकर क्या थे तो डॉक्टर संविधान प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे, यानी कि आ, जो ड्राफ्टिंग कमेटी थी उसके अध्यक्ष थे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। लेकिन अगर प्रश्न आता है कि भारतीय संविधान सभा के अध्यक्ष कौन थे, तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, जो भारत के पहले राष्ट्रपति बने। और संविधान सभा की स्थापना कब हुई, अगर ऐसा क्वेश्चन आता है तो, तो ये जो संविधान सभा बनी जिसमें बहुत सारे लोग थे और अपना अपना जो है विचार या बहुत सारे देशों के संविधान को पढ़ा गया, उनसे बहुत सारी चीज़ों को लिया गया, तो ये एक पूरी सभा थी और इसके बहुत सारे लोग मेंबर थे। तो संविधान सभा की स्थापना कब हुई, तो 9 दिसंबर 1946, 1946 में, ये ध्यान रखनी है। भारत कैसा राज्य है, तो अगर क्वेश्चन आता है कि भारत कैसा राज्य है, तो धर्मनिरपेक्ष राज्य है, ठीक है। यहाँ पर कोई एक विशेष धर्म नहीं है, यहाँ सारे धर्म को मान्यता है, सारे धर्मों के लोग पूजा पाठ अर्चना कर सकते हैं, इसके लिए वो आज़ाद हैं, फ्री है। तो कैसा है, तो धर्मनिरपेक्ष देश है। भारत के संविधान का संरक्षक कौन है, अतो सर्वोच्च न्यायालय, सुप्रीम कोर्ट। यह हमारी पार्लियामेंट क्या करती है, कानून को बनाती है, लेकिन कानून का रखवाला कौन है, संरक्षक कौन है, तो ये कौन है, तो सर्वोच्च न्यायालय, वही कानून का रखवाला है। भारतीय संसदीय प्रणाली किस देश से ली गई, तो इंग्लैंड से। अगर क्वेश्चन आता है कि भारतीय संसदीय प्रणाली किस देश, देश से ली गई, तो इंग्लैंड से। ये जो हमारा संसद है या जो संसदीय प्रणाली है, अपर हाउस लोअर हाउस, जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में आप लोगों को बताया था, ये प्रणाली कहाँ से ली गई, तो इंग्लैंड से ली गई, इंग्लैंड के संविधान से ली गई।
और उसके बाद अगला क्वेश्चन कर रहा है कि भारतीय संविधान में यूनियन शब्द कहाँ से लिया गया? यूनियन शब्द, तो यूनियन शब्द कनाडा से लिया गया। इसके बाद है कि भारतीय संविधान को बनने में कितना समय लगा। अगर क्वेश्चन आता है कि भारतीय संविधान को बनने में कितना समय, ये बहुत कॉमन क्वेश्चन है, ये लगभग लगभग पूछते रहता है, इसमें बहुत सारी जो है मुश्किलें आ जाती है, कंफ्यूज हो जाता है आदमी। तो याद रखिएगा दो वर्ष ग्यारह माह और अट्ठारह दिन का टोटल समय लगा था हमारे भारतीय संविधान को बन करके तैयार होने में। ठीक, अगला क्वेश्चन है कि <clears throat> भारतीय संविधान द्वारा कितनी भाषाओं को मान्यता दी गई? तो 22 भाषाओं को मान्यता दी गई। अब यहाँ पर अगला प्रश्न है कि भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में भाषाएं कितनी हैं? अगर ये क्वेश्चन आता है तो 22 भाषाएं हैं, लेकिन वो कौन-कौन सी भाषाएं हैं, तो अगर ये आता है ऐसा प्रश्न तो इसमें हम लोग देखेंगे कि असमिया है, असमिया के बाद से बंगला है, गुजराती है, हिंदी है, कन्नड़ है, कश्मीरी भाषा है, कोंकणी है, मलयालम है, मणिपुरी भाषा है, मराठी भाषा है, नेपाली है, ओडिशा ओडिया है, पंजाबी है, संस्कृत है, सिंधी है, तमिल है, तेलुगु है, उर्दू है, बोडो, संथाली भाषा, मैथिली और डोंगरी। लेकिन भोजपुरी नहीं है। ये एक विडंबना ही है कि आज़ादी के इतने वर्षों बाद भी भोजपुरी को आठवीं अनुसूची में जगह नहीं मिला, जबकि भोजपुरी एक उत्तर प्रदेश और बिहार के एक बहुत बड़े अंचल में बोली जाने वाली स्थानीय लोकल भाषा है, लेकिन इसे आठवीं अनुसूची में इसके इसको जगह नहीं मिली। जबकि पार्लियामेंट में इसके ऊपर बहुत सारी बहसें हुई और जो भी उस भोजपुरी एरिया के जो भी सांसद लोग हैं जो चुन करके जाते हैं, जो हमारे प्रतिनिधि होते हैं, उन लोगों ने भी इस बात को उठाया कि आठवीं अनुसूची में भोजपुरी को भी शामिल किया जाए, लेकिन ऐसा अभी तक नहीं हो पाया। आशा करते हैं आगे जरूर होगा। तो ये रहा हमारे भारतीय संविधान, द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया। ये एग्जाम में ये सब क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अभी एनडीए का एग्जाम हुआ पिछले संडे, तो उसमें ये पूछा गया था कि ये भारतीय संसदीय प्रणाली किस देश से ली गई, तो इंग्लैंड से ली गई। तो इस तरीके के जो भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स होते हैं या ट्वेल्व का जो एग्ज़ाम होता है उसमें ये सब क्वेश्चन आते रहते हैं। आशा करते हैं आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट करें। आज के लिए इतना ही। Thank you.